सो हेलो एवरीवन, जोहार स्टडी ट्यूब पर आपका अगेन से welcome है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं खोरठा के लेखक, और स्पेशली यह वीडियो डेडिकेट किया जाता है झारखंड के रामगढ़ जिला चौकीदार के लिए। जैसा कि आप लोग को पता होगा, रामगढ़ जिला में चौकीदार की वैकेंसी अभी निकाली गई है, जिसका फॉर्म भी फिलअप हो रहा है। यदि जो कैंडिडेट रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं और अभी आपने चौकीदार की वैकेंसी को फॉर्म फिलअप नहीं किया है, तो आपके पास नवंबर, I think जहाँ तक मुझे लगता है 30 नवंबर तक इसका डेट है। तो अब आपके समय ज़्यादा दिन नहीं बचे हुए, तो आप फॉर्म को फिलअप कर दीजिए। जैसा कि बात करें चौकीदार की, तो इसमें 50 प्रश्न के एग्ज़ाम लिया जाएगा। 50 में, जिसमें कि आधा आपका 50% यानी कि 25 मार्क्स आपके रामगढ़ जिला दर्शन और झारखंड का, संपूर्ण झारखंड का कुछ कुछ पार्ट वहाँ से रहेगा। 25 प्रश्न उधर और 25 प्रश्न आपके क्षेत्रीय भाषा जो आप चूज करेंगे उससे रहेगा। तो उसी क्षेत्रीय भाषा को देखते हुए हम लोग खोरठा के जो 25 प्रश्न है उनको कवर करने का प्रयास किया है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग खोरठा के उन लेखक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, खोरठा विषय से जुड़े हुए जो लेखक जिनका जन्म रामगढ़ क्षेत्र में हुआ है, यानी कि रामगढ़ जिला के अंतर्गत हुआ है, क्योंकि इसकी प्रबल संभावना है जो खोरठा के लेखक है और जिनका जन्म रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत हुआ है, तो उनसे प्रश्न भी आपके चौकीदार एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो उन व्यक्तियों का हम लोग संपूर्ण इसमें जानकारी प्राप्त करेंगे, क्या-क्या उनके द्वारा कविता, कौन से लेखक, उनका जन्म और उनके उपनाम क्या-क्या है। सो तो चलिए फाइनली सेशन को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले नंबर पर हम लोग कहानीकार लेखक को पढ़ने वाले हैं, डॉक्टर बी एन ओहदार। सबसे पहले इनसे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा जाता है कि बी एन ओहदार जी का उपनाम क्या चीज है। तो बी एन ओहदार जी का उपनाम क्या चीज है? सब्यसाची। ये आप अपने नोट्स में मेंशन कर लीजिएगा। बी एन ओहदार का उपनाम है सब्यसाची। बात करें इनका जन्म की, तो इनका जन्म 2 सितंबर 1952 ईस्वी में रामगढ़ जिला के चेटर गांव, कौन सा गांव में? चेटर गांव में। और इनकर माय कर नाम रहे रूपा देवी और इनकर बापे के नाम रहे माधो ओहदार। 2 सितंबर 1952 ईस्वी में रामगढ़ जिला के चेटर गांव में जन्म भेल रहे। इनकर माय कर नाम रूपा देवी और इनकर पिताजी कर नाम रहे माधो ओहदार। जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा विभाग खोरठा के प्रोफेसर रूपे भाषा सेवा में लागल हत।
लेख, कविता और कहानी लिखे के रुचि है। बी एन ओहदार जी कर कौन सी कौन सी लिखे के रुचि है? लेख, कविता और कहानी। खोरठा भाषा उद्भव और विकास और खोरठा निबंध किताबें प्रकाशन भेल हैं। बी एन ओहदार जी कर कौन कौन किताब प्रकाशित भेल हैं? खोरठा भाषा उद्भव और विकास और खोरठा निबंध। जे खोरठा निबंध किताब है एकर में बारह गो निबंध है। कई गो किताबें संज्ञा संपादक और पत्र पत्रिका में लेख, कहानी, कविता प्रकाशित है। जैसे कि ये बारह गो निबंध है, एकरे में एगो फिंगाठी है हमें खड़ा हूँ। काची हमें खड़ा हूँ फिंगाठी के रचनाकार के लगथिन? एकर रचनाकार बी एन ओहदार जी लगथिन। और इनकरे द्वारा एगो तिलका मांझी कर जीवनी भी लिखल गेले। ककर जीवनी लिखल गेले? तिलका मांझी कर जीवनी लिखले हत कौन? बी एन ओहदार। आज़ादी के उलगुलाने तिलका के योगदान के देखवल गेल है। ई जे तिलका मांझी के एक जीवनी लिखले हत तो उ जीवनी में आज़ादी के उलगुलाने तिलका के योगदान के देखवल गेल है। हुए एगो जाड़ कविता के रचना भी करल गेल हन ककर द्वारा? बी एन ओहदार जी कर द्वारा, जेकर में ई जाड़ कविता में अमीर और गरीबे के फर्क के देखवल गेल है। जैसे यहाँ अब दूसरा नंबर पे हम लोग बात करते हैं। इससे पहले हम लोग जो बारह कविता खोरठा निबंध लिखी गई है बी एन ओहदार के द्वारा, उन बारह निबंध को हम लोग देख लेते हैं। इनसे भी आपसे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन कौन से निबंध बी एन ओहदार जी के द्वारा रची गई है। बी एन ओहदार जो खोरठा बुद्ध पुस्तक है उसका हम लोग सचिव परिचय देखेंगे। लेखक देख पा रहे होंगे बी एन ओहदार, पिताजी का नाम माधव ओहदार और घर है चेटर रामगढ़। और इनके बात करें पुस्तक का प्रकाशन, ये जो खोरठा निबंध है इस पुस्तक का प्रकाशन कहाँ से हुआ है? जनजातीय भाषा अकादमी रांची बिहार एवं झारखंड से। पहला प्रकाशन जो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में बिहार सरकार के समय, क्योंकि झारखंड तो अलग हुआ है दो हज़ार ईस्वी में, तो उन्नीस सौ नब्बे में इसीलिए यहाँ पे बिहार लिखा गया है। बिहार सरकार के का समय उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित हुआ था और दूसरा प्रकाशन झारखंड सरकार के अंतर्गत दो हज़ार सत्रह ईस्वी में। कुल निबंधों की संख्या कितनी है? बारह। बारह आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सौंप टाय चल है, बखेड़ा बे बखेड़ा, बचका बगरा काम कम, सर्वधर्म समभाव और राष्ट्रीय एकता, एगो कुकरेक आत्मकथा। छठा निबंध है प्रेमचंद साहित्यिक समाजे सही सरेस्ताय योगदान।
सातवां निबंध की बात करें तो वह है भाई बहन के शुभ प्यार के प्रतीक करम, फूल कर परब सरहुल आर तकर प्रत्यंगता, छोटा नागपुर एक नैनीताल और नेतरहाट। दसवां निबंध है हामिन के संस्कृति आर तकर ऊपरे संकट। ग्यारहवां निबंध है खोरठा लेखन परमवादी न जनवादी। और इस प्रकार बारहवां निबंध है हमें खड़ा हो। तो ये बारह निबंध बी एन ओहदार जी के द्वारा लिखल गेल हैं। अब दूसरा नंबर में जे लेखक हथिन जेकर जन्म रामगढ़ जिला के अंतर्गत भेल है वो व्यक्ति हत वासुदेव महतो। कौन व्यक्ति हत? वासुदेव महतो। और इनकर उपनाम, तो इनकर उपनाम लागे पढ़ाकू। कौन चीज? वासुदेव महतो जी कर उपनाम लागे पढ़ाकू और बी एन ओहदार जी कर उपनाम लागे सव्यसाची। वासुदेव महतो के यदि हम बात करिए तो इनकर जन्म रामगढ़ जिला के छोटकी डुंडी गाँव में। गांव कौन गांव में भेल है इनकर जन्म? छोटकी डुंडी गांव में। कहिया भेल हलन? सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। कहिया? सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। माइये के नाम लागे फाको देवी और बापे के नाम लागे बोधनाथ महतो। पढ़ाई के बात करो ये हमीन तो एमएससी तक पढ़ल हथिन, शिक्षक रूपे जिंदगी शुरू करला। मातृभाषा खोरठा और हिंदी में लेखन, खोरठा लोकोक्ति, खोरठा व्याकरण कर एक कोमछा एक खोमचा, खोरठा व्याकरण दमराही किताब प्रकाशित है। कौन किताब प्रकाशित कर लेथिन? खोरठा व्याकरण एक दमराही किताब प्रकाशित कर लेथिन। और खोरठा लोकोक्ति है खोरठा व्याकरण कर एगो खोमचा। कई गो पत्र पत्रिका में रचना प्रकाशित है। संगे संग कविता एगो कविता भी रचल गेल हन संगे संग। ई कविता कुछ रूप के देखवल गेल है प्रकृति जे संगे संग है ई संगे संग कविता में प्रकृति कुछ रूप के देखवल गेल है। वहीं आर एक कविता है गाछे चरैया बड़ा उदास। और तीसरा व्यक्ति है महेश गोलवार। तो बस लेखक का जन्म तिथि याद कर लेना है और कौन सा गांव में जन्म हुआ है, कौन कौन सी कहानी कविता इनके द्वारा लिखी गई है। महेश गोलवार, इनका भी उपनाम बात करें तो महेश गोलवार का उपनाम हो जाता है गोलवार, बी एन ओहदार का सव्यसाची और वासुदेव महतो का पढ़ाकू। बात करो ये यदि हमीन महेश गोलवार कर, तो महेश गोलवार कर जन्म रामगढ़ जिला के गोला गाँव में। कौन गाँव में भेल रहन? गोला गाँव में। कहिया? एक जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में जन्मल हत। खोरठा और हिंदी में लेखन, कई गो पत्रिका और संकलन रचना प्रकाशित। श्री निवास पानुरी स्मृति सम्मान से सम्मानित पहिल खोरठा साहित्यकार लागे।
यानी कि श्रीनिवास पानुरी स्मृति सम्मान पावे वाला पहिल खोरठा साहित्यकार के लागथिन? महेश गोलवार। महेश गोलवार के सबसे पहले श्रीनिवास पानुरी स्मृति सम्मान दियल गेल है। प्रश्न पूछतोन, श्रीनिवास पानुरी स्मृति सम्मान सबसे पहले ककरा दियल गेल है? महेश गोलवार कर, जकर जन्म 1 जनवरी 1911 ईस्वी में गोला गांव में रामगढ़ जिला में हेल है। जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग बाटले विशेष सम्मान 3 अगस्त 1996 में इनकर निधन भेल है। इनकर निधन कहिया भेल रहन? 3 अगस्त 1996 ईस्वी में इनकर निधन भय गेलन। जय जवान जय किसान एगो कविता एक द्वारा लिखल गेल है, जय जवान जय किसान, जेकर में देशक जुआन और किसाने के महिमा कर बखान करल गेल है। वह लखे एगो लेख भी लिखल गेल है महेश गोलवार जी के द्वारा। वो लेख है उड़ीस महात्म। उड़ीस महात्म लेख भी लिखल गेल है ककर द्वारा? महेश गोलवार जी के द्वारा।